मनुजता पल्लवित पोषित सृजित परिणाम कविता है।
आहा।
मनुजता पल्लवित पोषित सृजित परिणाम कविता है। धरा को धाम करने में परम निष्काम कविता है।
हम्म, कविता है। आहा।
धरा को धाम करने में परम निष्काम कविता है।
धरा को धाम करने में आहा।
विवेचक सत्य से लेकर समझ ले तथ्य की भाषा, श्लोक से मंत्र तक की यात्रा का नाम कविता है।
नाम कविता है। आहा।
श्लोक से यात्रा।
वाह, श्लोक से मंत्र तक की यात्रा का नाम कविता। वाह बेटा, जीती रही है।
और मैं अपने मन की बात जो मैंने लिखी है वो आप तक पहुंचाना चाहती हूँ। अभी हमें पता चला कि आप सब मानसिक रूप से भी ब्रजवासी हैं। मैं चार पंक्तियां आप तक पहुंचा रही हूं जो मैंने अपने जीवन में, एक छोटे से जीवन में अनुभव किया, वो बात आप तक पहुंचा रही हूं, सुनेगा।
स्वागत है बेटा, स्वागत है।
निपट, यदि आपने भी वो अनुभव किया हो तो आपकी प्रतिक्रिया मुझे बताएगी। मैं पंक्तियां समर्पित कर रही हूं, सुने। निपट एकल विकल की नाव बिन पतवार खेता है।
हम्म।
निपट एकल विकल की नाव बिन पतवार खेता है। भुवन भावन की महिमा है कि जो निष्काम देता है। भुवन भावन की महिमा है कि जो निष्काम देता है।
आ कि जो
विकट स्थिति का सागर या कि षड्यंत्रों का दलदल हो, मैं जब भी डूबने लगती वो मुझको थाम लेता।
थाम लेता है। आ बोल बांके बिहारी लाल की।
मैं
आ मैं जब भी थाम लेता है, मैं जब भी डूबने लगती।
वो मुझको थाम लेता है। और चार पंक्तियां, मुझे ऐसा लगता है कि आप मेरे साथ गुनगुनाएंगे क्योंकि मैं आपके भाव को जानती हूं।
हम्म।
पंक्तियां समर्पित कर रही हूं, सुनेगा।
हाँ बेटा।
अपने जीवन की नैया को भक्ति भाव से ही खेना।
हम्म।
कहीं नहीं पढ़ती हूं, आप सबके बीच में पढ़ रही हूं। आपके मन की बात हो गई हो तो मुझे आदेशित कीजिएगा, मैं पंक्तियां समर्पित कर रही हूं, सुनेगा।
स्वागत है बेटा।
अपने जीवन की नैया को भक्ति भाव से ही खेना, जिसे बिहारी मिल जाए उसको दुनिया से क्या लेना।
ए, क्या आहा! जिसे बिहारी मिल जाए, बिहारी मिल जाए, दुनिया से से
बिहारी, जिसे बिहारी मिल जाए उसको दुनिया से क्या लेना। मन में हो संदेह कोई भी रास्ता ना दिखलाई दे, खुद में भर विश्वास वहां बस राधे राधे कह देना, राधे राधे कह देना, राधे राधे।
दे कह देना, जिसे बिहारी मिल जाए। वाह बेटा वाह, क्या बात है, वाह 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 वाह, क्या नया।
हम देश की राजधानी में रहते हैं, स्वतंत्रता सबको प्राप्त है, आज़ादी का अमृत महोत्सव भी हम मना रहे हैं।
अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता भी सबको है, कहीं हम देखते हैं कि उसका अतिक्रमण होने लगता है और किसी को अभिव्यक्ति ही नहीं मिलती।
आह, वाह वाह।
ऐसे में एक प्रश्न खड़ा होता है कि इस आज़ादी का मतलब क्या है। बिल्कुल नया गीत आप तक पहुंचा रही हूं। बहुत मन, कई बार ऐसा मन होता है कि मैं आदरणीय चाचा की उपस्थिति में ये गीत पढ़ूं, लेकिन वो मानस नहीं मिल पाता। आज आपने मुझे वो मानस दिया है तो मैं हिम्मत कर पा रही हूं कि आज़ादी का मतलब क्या है।
स्वागत है, वाह, स्वागत है बेटा, पढ़ो।
एक बार तालियां बजा देंगे तो मुझे हिम्मत मिल जाएगी।
अच्छा,
सुनेगा।
बहुत अच्छे बेटा, पढ़ो।
भीड़ बहुत है, शोर गजब है, भीड़ बहुत है, शोर गजब है, सारी दुनिया बड़ी अजब है।
हम्म, शोर गजब है,
एक दूसरे से सब पूछे आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब है।
आजादी का क्या मतलब है, का क्या मतलब है। वाह,
जान लिया मान लिया खूब पहचान लिया, फिर भी ये जानकारी कुछ तो अधूरी है।
हाँ,
जान लिया मान लिया खूब पहचान लिया, फिर भी ये जानकारी कुछ तो अधूरी है। सबकी स्वतंत्रता में परतंत्रता का भान, कहते मिले हैं लोग आस नहीं पूरी है।
हाँ,
भीष्म के समान तप, भगीरथ जैसा प्रण, विकट प्रयास करना बड़ा जरूरी है। सिर्फ मंच के लिए न लेखनी उठाई मैंने, उत्तर तलाशना हमारी मजबूरी है, उत्तर तलाशना हमारी मजबूरी है।
मजबूरी है। आह,
राग द्वेष सब में तगड़ा है, जो हम दुख महसूस करते हैं, राग द्वेष सब में तगड़ा है, गोरे काले का झगड़ा है।
वाह बेटा, का झगड़ा है, हाँ, सब में तगड़ा है,
पूरे विश्व में देखिए, राग द्वेष सब में तगड़ा है, गोरे काले का झगड़ा है। जिसने जब भी मौका पाया, घात लगा करके रगड़ा है। तेरा मेरा मेरा तेरा, मेरा तेरा तेरा मेरा, ये मसला उठता जब तब है। आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब।
आजादी का क्या मतलब है। वे बेटे बहुत अच्छी कविता उठाई, वाह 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 वाह।
जाति भाषा, जाति भाषा रंग संप्रदायवाद को नकार, मुक्त करें दाढ़ी और केश की स्वतंत्रता।
हाँ,
जो आज जरूरत है मैं पंक्तियां समर्पित करती हूँ। जाति भाषा रंग संप्रदायवाद को नकार, मुक्त करें दाढ़ी और केश की स्वतंत्रता। यदि सब लोग एक राह पे चलेंगे नहीं, व्यर्थ होगी दर्जा विशेष की स्वतंत्रता, व्यर्थ होगी दर्जा विशेष की स्वतंत्रता। अलगाव को मिटा के किसी भांति लाई जाए, प्राणियों में श्रेष्ठ परिवेश की स्वतंत्रता, परतंत्रता की हार हर रोज होती रहे, बनी रहे हर एक देश की स्वतंत्रता, बनी रहे हर एक देश की स्वतंत्रता। सीमा पर गोलाबारी है, युद्ध निरंतर ही जारी है, सीमा पर गोलाबारी है, युद्ध निरंतर ही जारी है।
हाँ। जारी है।
कहीं जातियों में टकराहट, कहीं बिगड़ बैठा मजहब है। आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब है।
वाह बेटे वाह, क्या मतलब है।
और क्षमा के साथ पढ़ रही हूँ, ये आजादी देखने को कहाँ मिलती है।
वाह बेटे वाह, अच्छा पढ़ो, वाह बेटा वाह, बहुत जीती रहो।
रंग रंग के अनेक झंडे हैं दिशा दिशा में, देखी गई खूब तामझाम की स्वतंत्रता।
हाँ, ताम जाम की स्वतंत्रता,
रंग रंग के अनेक झंडे हैं दिशा दिशा में, देखी गई खूब तामझाम की स्वतंत्रता।
खूब जाम की स्वतंत्रता,
खंजर छुपाए हुए एकता के गीत गाए, बची रही सिर्फ इंतकाम की स्वतंत्रता।
वाह वाह वाह,
खंजर छुपाए हुए एकता के गीत गाए, बची रही सिर्फ इंतकाम की स्वतंत्रता।
बची रही सिर्फ इंतकाम की,
मिलने ना पाए दिल, सिलने ना पाए जख्म, मिलने ना पाए दिल, सिलने ना पाए जख्म, अल्लाह की कहीं है कहीं राम की स्वतंत्रता, अल्लाह की कहीं है कहीं राम की स्वतंत्रता।
राम की स्वतंत्रता,
परतंत्रता की खाई यदि नहीं रोकी गई, बोलो फिर बोलो किस काम की स्वतंत्रता, बोलो फिर बोलो किस काम की स्वतंत्रता।
इस काम की स्वतंत्रता। वाह कविता वाह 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 आ वाह वाह वाह, एक बार दोनों हाथ उठा के तालियां बजाइए। वाह वाह बेटा वाह,
बहुत आभार, बहुत आभार मेरे भाई ने, मैं बहुत आभारी हूं आपकी। बोलो फिर बोलो फिर किस काम की स्वतंत्रता, चेहरा विकट घिनौना दिखता।
क्या नब्ज पे हाथ रखा है।
मैं कोई राजनीतिक टिप्पणियां नहीं किया करती हूँ, यदि आपको किसी का चेहरा दिख जाए तो आप सबका आशीर्वाद मिले।
हम्म,
चेहरा विकट घिनौना दिखता, जीवन एक खिलौना दिखता, जीवन एक खिलौना दिखता, चेहरा विकट घिनौना दिखता। किसी धर्म वाले अंधे को, किसी धर्म वाले अंधे को संविधान तक बौना दिखता। किसी धर्म वाले अंधे को,
वाह, जिंदाबाद, वाह बेटा वाह,
किसी धर्म वाले अंधे को संविधान तक बौना दिखता।
क्या इशारा है,
राह नहीं, राह नहीं, राह नहीं भूला है फिर भी सतपथ को अपनाता कब है।
आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब है, आजादी का क्या मतलब है।
क्या मतलब है? शुद्ध Kavita, 24 कैरेट Kavita.
बस अंतिम बंद आप तक पहुंचा रही हूं, शायद समाधान हो।
वाह बेटे वाह, जीती रहिए, जीती रहिए।
ज्ञान गुण वाले अश्व तपनिष्ठ होके चले, ऐसे शुभ रथ मच जाए ये स्वतंत्रता।
हम्म,
ज्ञान गुण वाले अश्व तपनिष्ठ होके चले, ऐसे शुभ रथ मच जाए ये स्वतंत्रता। लोग एक दूसरे को जाने माने आगे बढ़े, शायद सभी को पच जाए ये स्वतंत्रता, शायद सभी को पच जाए ये स्वतंत्रता।
हाँ, जाए ये स्वतंत्रता,
वर्तमान को सहेज लीजिए भविष्य हेतु, इतिहास ऐसा रच जाए ये स्वतंत्रता।
जाए ये स्वतंत्रता,
धधक रही बारूद वाले ढेर पर बैठ, कुछ भी करो कि बच जाए ये स्वतंत्रता, कुछ भी
बच जाए ये स्वतंत्रता। हाय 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 हाय,
कुछ करो ये बच जाए। और एक बहुत कड़वा कड़वी पंक्ति पढ़ के अपना समापन कर रही हूं, मुझे आशीर्वाद दे दीजिएगा, मुझे हिम्मत दे दीजिएगा।
भाई क्या बढ़िया बात कह दी, क्या बढ़िया बात।
मुल्ला पाड़े लड़ जाते हैं, मुल्ला पाड़े लड़ जाते हैं, अपनी जिद पर अड़ जाते हैं।
हम्म, अड़ जाते हैं,
मुल्ला पाड़े लड़ जाते हैं, अपनी जिद पर अड़ जाते हैं। फूल सरीखी बातों वाले, फूल सरीखी बातों वाले, शूल सरीखे गड़ जाते हैं।
ते हैं
ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं समझ पाते हैं, वही राम है वो ही रब है।
अल्लाह
आजादी।
वाह वाह, क्या बात है मेरा बच्चा। ओह, अरे अरे वाह वाह भाई, दोनों हाथ, वाह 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 वाह।